नमस्कार दोस्तों, model question paper set number one class twelfth exam दो हज़ार इक्कीस पूछेंगे। History optional. Candidates are required to give their answers in their own words as far as possible. जितने आ रहे हैं कि आप क्लास टेंथ और ट्वेल्थ का JAC Board होने वाले दो हज़ार इक्कीस में हर चीज़ों का जो है हम क्वेश्चन करवा दे रहे हैं उसके आंसर, ताकि आपको एग्जाम के पहले आप जरूर सेट देख के जाएं। देखिए सेट आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप सेट देख के जाते हैं तो एग्जाम आप बहुत बढ़िया से देख पाएंगे, सेट से बहुत क्वेश्चन आपको मैच करेगा, आएगा। दूसरा स्टार्ट करते हैं, देखिए दाहिने और हाशिए पर दिए कुछ अंक पूर्णांक डिजिट करते हैं। देखिए फुल मार्क्स सौ नंबर का होंगे आपके और टाइम होगा आपका तीन घंटे का। अब देखिए सबसे पहले देखेंगे हम लोग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन देखेंगे। कहता है भारत के किस भाग में हड़प्पा सभ्यता का विकास हुआ था? ऑप्शन देंगे पूर्वोत्तर, मध्य भारत, दक्षिण और पश्चिमोत्तर में। ठीक है, लगभग मध्य भारत में इसका जो हड़प्पा सभ्यता का ज़्यादा विकास हुआ था। हड़प्पा सभ्यता के लोग उपासना करते थे, किसकी करते थे? विष्णु की। देखिए हड़प्पा सभ्यता की उपासना करते थे विष्णु के। नटहट कहता है सिंधु घाटी सभ्यता में हमें हल के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए हैं? सिंधु सभ्यता में क्या है, हल के साक्ष्य कहाँ से प्राप्त हुए? देखिए लोथल, कालीबंगा, मोहनजोदड़ो, हड़प्पा। ठीक है, तो ये चार ऑप्शन दिए गए, आप यहाँ से कर सकते हैं आंसर क्या होगा। पाटलिपुत्र का स्थापना की थी उदयन। याद रखिएगा पाटलिपुत्र की स्थापना उदयन के द्वारा किया गया था। रखिएगा पाटलिपुत्र की स्थापना आपका उदयन के द्वारा किया गया था। मीन्स आपका हो जाएगा वन, यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा, पाटलिपुत्र की स्थापना उदयन के द्वारा की गई थी। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर देखिए फाइव की ओर। कहता है किस गुप्त शासक के शासक के सिक्के में वीणा बजाते हुए दिखलाया गया है? देखिए समुद्र को रखिएगा question number option number four हो जाएगा। कहता है किस गुप्त शासक को सिक्के में वीणा बजाते दिखलाया गया है? समुद्रगुप्त के सिक्के में वीणा बजाते दिखलाया गया है। मीन्स फाइव का option number four correct answer हो जाएगा। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स की ओर। क्वेश्चन नंबर छः कहता है कौटिल्य का वास्तविक नाम क्या था? देखिए कौटिल्य का वास्तविक नाम चाणक्य था। हमें छः का ऑप्शन नंबर एक करेक्ट आंसर हो जाएगा, कौटिल्य का वास्तविक नाम चाणक्य था। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सेवन की ओर। क्वेश्चन नंबर सेवन कहता है बौद्ध धर्म ग्रंथ है किसका? देखिए त्रिपिटक है। यहाँ पे हो जाएगा सेवेंथ का ऑप्शन नंबर वन सही हो जाएगा। बुद्धि जो स्क्रिप्चर है किसका? त्रिपिटक का है। इंडिका लिखा गया है मेगास्थीज के द्वारा। ठीक है, तो बौद्ध धर्म ग्रंथ है त्रिपिटक। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर एट की ओर। क्वेश्चन नंबर एट कहता है कलिंग की लड़ाई हुई, यानी कलिंग का युद्ध जो है आपका वो कब हुआ था? देखिएगा दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में हुआ था। कलिंग लड़ाई दो सौ इकसठ ईस्वी पूर्व में हुआ। यहाँ बात किया जाता है ईस्वी पूर्व, यानी कि ईस्वी पूर्व मतलब होता है ईसा मसीह जन्म के पहले को, इंग्लिश में बोलते हैं इसको बीसी कहते हैं। देखिए बीसी मतलब होता है आपका बिफोर क्राइस्ट, 261 बिफोर क्राइस्ट में कलिंग लड़ाई हुई थी।
आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर नाइन की ओर। महावीर के बचपन का नाम क्या था? देखिए महावीर के बचपन का नाम वर्धमान। याद रखिएगा महावीर के बचपन का नाम वर्धमान था। नाइन्थ का option number two correct answer हो जाएगा। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर टेन की ओर। नंबर टेन का आता है स्तूप का संबंध किससे है? जैन से, बौद्ध से, हिंदू से, सिख से। याद रखिएगा स्तूप जो संबंध जो है वो जैन से है। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारह की ओर। अकबर ने जजिया कर को समाप्त कब किया था? रखिएगा अकबर ने जजिया कर जो है, जजिया टैक्स वो पंद्रह सौ चौसठ में समाप्त किया था। फिफ्टीन सिक्सटी फोर ईस्वी में जजिया कर जो है Akbar abolished jizya tax in 1564 AD। और एडी का देखिए फुल होता है एनो डोमिनी। याद रखिएगा एडी का होता है फुल फॉर्म एनो डोमिनी आपका होता है एडी का फुल फॉर्म। आइएगा तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बारह की ओर आते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर बारह कहता है आपका बंगाल के प्रसिद्ध भक्ति संत कौन थे? याद रखिएगा बंगाल के प्रसिद्ध भक्ति संत चैतन्य महाप्रभु थे। मीन्स ट्वेल्व का option number two correct answer हो जाएगा। बंगाल के प्रसिद्ध भक्ति संत चैतन्य महाप्रभु थे। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेरह की ओर। नंबर थर्टीन कहता है भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत में उत्तर भारत कौन लाए? क्या कहता है भक्ति आंदोलन को दक्षिण भारत में उत्तर भारत कौन लाए थे? याद रखिए दक्षिण भारत उत्तर भारत लाने वाले व्यक्ति थे वो थे आपके रामानुजाचार्य थे, यानी कि हो जाएगा आपका थर्टीन का ऑप्शन नंबर टू हो जाएगा। दक्षिण भारत को उत्तर भारत लाने वाले आपके रामानुजाचार्य थे। आइएगा तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौदह की ओर। मुगल प्रशासन में जिला को किस नाम जाना जाता था? जिला को जाना था सूबा। याद रखिएगा मुगल प्रशासन में जिला को सूबा नाम से जाना जाता था। आइए तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह की ओर। बाबरनामा किस भाषा में लिखा गया था? कि बाबरनामा लिखा गया था फारसी भाषा में। बाबरनामा लिखा गया था आपका फारसी भाषा में लिखा गया था बाबरनामा। आइए तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपका सोलह की ओर। क्वेश्चन सोलह कहता है किस मुगल शासक के काल को स्वर्णयुग कहा गया है? याद रखिएगा जहांगीर के शासनकाल को आपका जो है स्वर्णयुग कहा गया है। किस मुगल शासन के? तो जहांगीर के काल को स्वर्णयुग कहा गया है। मीन सोलह का option number two correct answer हो जाएगा। आइए आते हैं क्वेश्चन सत्रह की ओर। सत्रह देखिए क्या कहता है आपका शेख निजामुद्दीन औलिया का दरगाह स्थित, देखिए निजामुद्दीन औलिया दरगाह जो है आपका स्थित है अजमेर में। अजमेर देखिए ऑप्शन नहीं है, इनमें से कोई नहीं यहाँ पे करेक्ट आंसर हो जाएगा। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर अठारह की ओर। निम्नलिखित में से कौन एक सूफी संत नहीं है? देखिए मोइनुद्दीन चिश्ती हैं, बाबा फरीद, कुतुब बख्तियार काकी, यहाँ पर मीराबाई जो है वो सूफी जो है वो सूफी संत नहीं है कौन? मीरा बाई। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर उन्नीस की। क्वेश्चन उन्नीस कहता है ईस्ट इंडिया कंपनी को बंगाल की दीवानी किसे प्रदान की गई? यहाँ से कर सकते हैं, शुजाउद्दौला है, मीर जाफर, सिराजुद्दौला और शाह आलम टू है। तो बंगाल की दीवानी किसे की गई है? आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर बीस की। संतावन के विद्रोह के नेतृत्व लखनऊ से किया था, किसने किया था? रखिएगा संतावन के विद्रोह लखनऊ में किया था, हजरत महल के द्वारा किया। लखनऊ में किसने किया था विद्रोह? हजरत महल के द्वारा। अठारह सत्तावन के विद्रोह का नेतृत्व लखनऊ में हजरत महल ने किया। सबसे पहले संतावन क्रांति मंगल पांडे ने शुरू किया था। या तो नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आपका इक्कीस की ओर। नंबर ट्वेंटी वन कहता है इनमें से कौन सा एक स्थान अठारह सत्तावन के विद्रोह से प्रभावित नहीं हुआ था? झांसी तो था, लखनऊ भी था आपका, यानी कि जगदीशपुर, चित्तौड़। चित्तौड़ जो है संतावन विद्रोह में नहीं था, यानी कि हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। आइए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बाईस की ओर। कार्नवालिस कोड बना कब? सत्रह सौ तिरानवे। रखिएगा सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में कार्नवालिस कोड बना था सत्रह सौ तिरानवे ईस्वी में। आइए आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेईस की ओर। क्वेश्चन नंबर तेईस कहता है आपका सर्वप्रथम महालवाड़ी व्यवस्था किस प्रांत में लागू किया गया? देख सकते हैं ऑप्शन अकॉर्डिंग टू मध्य प्रांत, आगरा पंजाब, मद्रास मुंबई, बंगाल बिहार। अकॉर्डिंग टू यहाँ पे लग रहा है मे बी मद्रास मुंबई होगा। या तो नेक्स्ट कर लीजिएगा क्वेश्चन नंबर चौबीस आपका, दामिन एक कोह में किसे किसे बसाया गया था? देखिए चार ऑप्शन दिए गए हैं, पहाड़िया, मुंडा, साहू का संतान। आंसर तो कर लीजिएगा। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पच्चीस की और क्वेश्चन पच्चीस कहता है भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष कौन थी? कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष आपका एनी बेसेंट थी। याद रखिएगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष एनी बेसेंट थी। पूछेगा परीक्षा में से भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? उत्तर हो जाएगा सरोजिनी नायडू। उन्नीस सौ पच्चीस में भारतीय महिला अध्यक्ष बनी थी और एनी बेसेंट आपका उन्नीस सौ सत्रह ईस्वी में बनी थी, ये आपको याद रखना है। आइए आते नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छब्बीस की ओर। छब्बीस कहता है महात्मा गांधी राजनीतिक गुरु कौन थे? याद रखिए गोपाल कृष्ण गोखले। महात्मा गांधी के राजनीतिक गुरु गोपाल कृष्ण गोखले थे। आइए आते हैं क्वेश्चन सत्ताईस की ओर। प्रत्यक्ष कार्य कार्यवाही दिवस मनाया मनाया गया, कब मनाया गया वो कर लीजिएगा। आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर आपके अट्ठाईस की ओर। खेड़ा कृषक विद्रोह हुआ, कब हुआ वो भी कर लीजिएगा आप लोग। उनतीस नंबर कहता है कैबिनेट मिशन सदस्य कौन थे? A B Alexander, Pethick Lawrence, Stafford Cripps, इनमें सभी लगभग देखिए सभी सभी हो जाएंगे वो मिशन के सदस्य मेंबर थे। A B Alexander, Pethick Lawrence, Stafford Cripps, इनमें से सभी। आइए आते हैं क्वेश्चन नंबर तीस की ओर। तीस कहता है प्रस्तावना में समाजवादी शब्द जोड़ा गया कब? याद रखिएगा बयालीसवें संशोधन जोड़ा गया था। प्रस्तावना में समाजवादी शब्द जोड़ा गया है बयालीसवें संशोधन में। आइए आते हैं ग्रुप बी आपका हिस्ट्री का। फिल्म द ब्लैंक से हड़प्पा सभ्यता सबसे बड़ा नगर कौन था वो कर सकते हैं। आइए आते क्वेश्चन बत्तीस पूछा है ब्राह्मी लिपि सर्वप्रथम पढ़ने में डैश सफलता प्राप्त की। देखिए जेम्स प्रिंसेप, प्राप्त याद रखिएगा ब्राह्मी सर्वप्रथम पढ़ने में जेम्स प्रिंसेप सफलता प्राप्त किया था।
कलिंग युद्ध के पश्चात अशोक ने डैश धर्म स्वीकार कर लिया था। देखिए कलिंग युद्ध के पश्चात अशोक ने जो है बौद्ध धर्म स्वीकार कर लिया था। मुगल शासक डैश का दो बार राज्याभिषेक हुआ था। किसका हुआ था मुगल शासक दो बार राज्याभिषेक? देखिए मुगल शासक जो है मुगल काल स्टार्ट हुआ था पंद्रह सौ छब्बीस ईस्वी में, दो बार राज्याभिषेक किया गया था। इसका आपको जान लीजिएगा, बाबर का बेटा आपका हुमायूं दो बार किया गया था। फर्स्ट बार किया गया, भाग गया, फिर से गद्दी में बैठा था पंद्रह सौ पचपन ईस्वी में, इसी का किया गया था मुगल शासक दो बार राज्याभिषेक हुमायूं का। देखिए सिखों का पवित्र धर्म ग्रंथ क्या है? देखिए सिखों का पवित्र धर्म ग्रंथ क्या है वो आपको यहाँ पे कर लेना है। आइए आते हैं नेक्स्ट छत्तीस। देखिए अकबर द्वारा डैश में इबादत खाना का निर्माण करवाया गया था, वो कर लीजिएगा। अकबर का इबादत खाना लगभग यूपी में करवाया गया था। सर्वप्रथम रैयतवाड़ी व्यवस्था डैश में लागू किया गया, वो आंसर कर लीजिएगा। अंग्रेजों ने अवध के नवाब को डैश बारह लाख की पेंशन दी और उसे कलकत्ता भेज दिया। चौवालीस कहता है डैश ईस्वी चौचाली घटना हुआ, रखिएगा आपका 1922 ईस्वी में। 1922 ईस्वी में चौरा चौरी हत्याकांड हुआ था। उनचालीस का 1922 हो जाएगा करेक्ट आंसर। संविधान सभा में कुल डैश सदस्य थे, कितने सदस्य थे वो आंसर कर लीजिएगा। आइए आते हैं कुल बारह सदस्य की संविधान सभा में कुल कितने थे? बारह सदस्य थे, बारह मेंबर्स थे। ग्रुप सी में आते हैं, भाई शॉर्ट आंसर टाइप क्वेश्चन है, दो नंबर का है। हड़प्पा सभ्यता किस काल की सभ्यता थी, इसे प्रारंभ में सिंधु सभ्यता नाम क्यों दिया गया, वो करना है आपको। अभिलेख क्या होती है, जहाँ पत्थर में लिखी जाती है उसे अभिलेख कहा जाता है। और थ्री कहता है धर्मचक्र परिवर्तन से आप क्या समझते हैं, इसके बारे में देखिए बौद्ध धर्म संबंधित धर्मचक्र परिवर्तन उसी समझते हैं यहाँ पे। Forty three number. Forty four number कहता है जात और सवार, क्या कहता है जात और सवार शब्द से आप क्या समझते हैं, उसका आंसर करना है। आइए आते हैं फोर्टी फाइव नंबर। दक्षिण भारत में प्रारंभिक भक्ति आंदोलन का उदय कहाँ हुआ, इसके प्रवर्तक कौन थे। फोर्टी सिक्स कहता है सूफी शब्द की उत्पत्ति किन शब्दों से हुई थी, वो करना आंसर। फोर्टी सेवन है पहाड़िया कौन थे। नंबर फोर्टी एट संतावन के विद्रोह के चार महत्वपूर्ण केंद्रों के नाम लिखना है, कहाँ का महत्वपूर्ण केंद्र आपके हुए थे। रखिएगा मेरठ, दिल्ली, आगरा सब मेन महत्वपूर्ण केंद्र जो संतावन विद्रोह में हुए थे। उनचास है आपका कम्युनल अवार्ड संपादित पंचांग क्या है। जो पचास कहता है संविधान सभा की प्रथम बैठक कब और किसके अध्यक्षता में हुआ। तो संविधान सभा की प्रथम बैठक आपका नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस ईस्वी को हुई थी दिल्ली में। किसके अध्यक्षता में हुई? अध्यक्ष थे उसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की अध्यक्षता में संविधान सभा की प्रथम बैठक हुई थी और द्वितीय बैठक हुई थी ग्यारह दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस को। आइए आते हैं ग्रुप डी आपका है four into five twenty marks का। हड़प्पा सभ्यता के प्रमुख स्थलों का वर्णन की वर्णन करना सभ्यता का प्रमुख स्थल कौन कौन से थे।
बावन है मौर्य प्रशासन पर प्रकाश डालना है, कौन कौन थे। तिरपन नंबर गुरु नानक देव के मुख्य उपदेशों का वर्णन करें। गुरु नानक देव जो है उनका मुख्य उपदेश क्या था। गुरु नानक देव का जन्म जो है तलवंडी में हुआ था। गुरु नानक देव जो सिख धर्म का संस्थापक कहा जाता है। चौवन नंबर है throw light on the civil disobedience movement, मतलब सविनय अवज्ञा आंदोलन पर प्रकाश डाले, उसके बारे में लिखना है। पचपन कहता है किसान महात्मा गांधी को किस रूप में देखते थे। बहुत अच्छा प्रे देखते थे। याद रखिए किसान को सत्रह में चंपारण सत्याग्रह हुआ था, उसमें राजकुमार शुक्ला जो फसल के भाग लिए थे, महात्मा गांधी उनकी सहायता किए थे। आते हैं ग्रुप ई जो है खंड ब पाँच ट्वेंटी फोर ट्वेंटी का है। दीर्घ उत्तरीय प्रश्न लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन से हड़प्पा सभ्यता के पतन के किन्हीं चार कारणों का वर्णन करें। भारत में बौद्ध धर्म के विकास के कारणों की व्याख्या कीजिए। और गोलमेज सम्मेलन क्यों बुलाया गया, यह क्यों असफल हुआ था। और उनसठ नंबर और लास्ट क्वेश्चन है भारतीय संविधान के निर्माण में किन्हीं दो महत्वपूर्ण मुद्दों की व्याख्या करें। ये थे आपके history model question paper 2021 का, बहुत इंपॉर्टेंट। जो भी आर्ट्स में हिस्ट्री लिए हो जरूर ये वीडियो देख लें, बहुत ज़्यादा आपको हेल्पफुल साबित होगा हिस्ट्री में अच्छा मार्क्स सिक्योर करने के लिए। किसी का अगर क्वेश्चन आपको बढ़िया समझना है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट अवश्य करें, उसका आंसर आपको करके बता दिया जाएगा। Okay, thank you.